दिल्ली एन सी आर में ग्रैप फोर के नए नियम इसलिए लागू किए गए क्योंकि परिस्थितियां बद से बदतर होती जा रही है। जिले में डीजल वाहनों की इसके तहत एंट्री बैन हो गई है। कंपनियों में डीजल वाहनों के उपयोग पर रोक लगा दी गई। कंस्ट्रक्शंस के सारे प्रोजेक्ट्स रोक दिए गए हैं। स्कूल बंद करने को लेकर भी फैसला आज लिया जाएगा। नाइन्थ क्लास तक तो फैसला ले लिया गया है कि ऑनलाइन मोड पर क्लासेस होंगी और बाकी के बच्चों के लिए यानी कि दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं के बच्चों के लिए क्या स्कूल ओपन रहेंगे या फिर उन्हें भी बंद कर दिया जाए, उनकी भी ऑनलाइन क्लासेस ही कंडक्ट करवाई जाए, इसको लेकर आज फैसला लिया जाना है। ये बड़ी खबर राजधानी दिल्ली से। विनीत कुमार सोनीपत से हमारे साथ हमारे संवाददाता लाइव कनेक्ट हो गए हैं और नोएडा से शिव त्यागी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। शिव, पहले आपका रुख करते हुए, दिल्ली में तो बहुत बुरे हाल है, जहरीली हो चुकी है हवा पूरी तरह से। नोएडा के क्या हालात, वहां क्या ए क्यू आई?
देखिए, दिल्ली एन सी आर में जिस तरीके से ग्रेप फोर के नियम लागू किए गए हैं, उसके बाद से अब आज ये चिंतन किया जाएगा कि आखिर पांचवी कक्षा तक के जो स्कूल हैं उसको ऑनलाइन किया जाए या नहीं किया जाए, क्योंकि दिल्ली में साढ़े चार सौ के पास जो है वो एयर क्वालिटी इंडेक्स पहुंच चुका है।
हम्म
ऐसे में गनीमत ये है कि चार सौ से कम यहाँ पे air quality index Noida, Greater Noida का है और इसी को लेके जो स्कूल बंद करने के, ऑनलाइन करने के आदेश थे उसको यहाँ पे अभी पालन नहीं कराया गया। आज इस पर चिंता की जाएगी, मंथन किया जाएगा कि आखिर स्कूल कौन सी कक्षा तक के बंद किए जाए और इसको लेकर अधिकारियों की जो बैठक है वो शुरू होगी और उसमें ही तमाम जो पाबंदियां है वो तो पहले से लगाई दी गई है, क्योंकि निर्माणाधीन जितने भी साइट्स हैं, बिल्डर्स की साइट है या जो भी यहाँ पे निर्माण चल रहे हैं वो सभी पूर्ण तरीके से बंद किए गए हैं, जिससे कि जो साइडों पे धूल उड़ती है उसको यहाँ पे पूर्ण तरीके से रोक लगाई जाए। पचास लाख रुपए का जो जुर्माना है कल ही ग्रेटर नोएडा वेस्ट की एक बिल्डर के ऊपर लगाया गया है, क्योंकि निर्माण कार्य पर रोक लगने के बावजूद भी रात को निर्माण कर रहा था। तो कहीं ना कहीं चोरी छुपे नियमों की अनदेखी जरूर की जा रही है, लेकिन आबो हवा एकदम से खराब हो चुकी है। जो सांस लेना यहाँ पे काफी जो है मुश्किल हो रहा है और ऐसे में इस तरीके से दिल्ली एन सी आर के एयर क्वालिटी इंडेक्स की अगर बात करें तो साढ़े तीन सौ से साढ़े चार सौ के बीच में बना हुआ है। कहीं ना कहीं बहुत ही जहरीली हवा है। इसको लेके तमाम जो डॉक्टर्स हैं वो भी प्रिस्क्रिप्शन।
यानी कि शिव, कुल मिलाकर नोएडा का ए क्यू आई दिल्ली से तो कम है, लेकिन अरविंद केजरीवाल, उनकी पूरी की पूरी पार्टी, तमाम मंत्री, तमाम नेता तो ये गाना गाते नजर आते हैं कि भाई पड़ोसी राज्य की वजह से हुआ है, पड़ोसी राज्य की वजह से हुआ है, लेकिन उनका अपना ए क्यू आई पड़ोसी राज्यों से ज्यादा है, तो फिर पड़ोसी राज्यों में भी तो उतना ही है, उससे ज्यादा ए क्यू आई होना चाहिए था।
देखिए, दिल्ली के अगर ए क्यू आई की अगर बात करें तो कल जिस तरीके से ग्रैप फोर के नियम लागू किए गए थे उसमें साफ दर्शाया गया था कि चौबीस घंटे अगर ए क्यू आई एक ही स्थिति पे रहता है या एक ही पैरामीटर्स पे रहता है तो ऐसे में ग्रैप फोर के नियम लागू किए जाएंगे।
हाँ।
तो चार सौ इकतालीस जो है वो लगातार चौबीस घंटे बना हुआ था। इसी को देखते हुए ग्रैप फोर के नियम लागू किए गए हैं, तमाम पाबंदियां लागू की गई। तो इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि दिल्ली की आबोहवा कितनी खराब है। और ये कोई पहली बार नहीं, इस तरीके का हर साल जो है ग्रैप फोर के नियम लागू किए जाते हैं, तमाम पाबंदियां लागू की जाती हैं, लेकिन आ, सरकारें हैं कि हर साल इस तरह की हवा हवाई बातें करती हैं।
हम्म हम्म
अरविंद केजरीवाल की अगर बात कर लें तो बीजेपी के ऊपर आरोप लगाएंगे या आसपास के राज्यों में सरकार है उनके ऊपर आरोप लगा रहे हैं, लेकिन उनकी सरकार किस तरीके के कार्य कर रही है इसके बारे में वो चर्चा नहीं करेंगे, ना ही ये बताएंगे कि आखिर उनकी सरकार ने पॉल्यूशन को रोकने के लिए किस तरीके के कदम उठाए हैं।
हम्म चलिए इस पर भी करेंगे बात कि आखिरकार नोएडा में क्या मेजर्स लिए जा रहे हैं, क्या कदम उठाए जा रहे हैं, राजधानी दिल्ली के अंदर क्या अब किया जाएगा। मैं पहले रुख कर लेती हूँ सोनीपत का, विनीत कुमार का। सोनीपत में किस तरह के हालात, क्या कह रहा है वहां का एयर क्वालिटी इंडेक्स, बताइए जरा विनीत।
बिल्कुल शिल्पा, देखिए दिल्ली एन सी आर के बिल्कुल करीब होने के कारण, क्योंकि एन सी आर का एक हिस्सा है सोनीपत, उसी के अनुसार एयर क्वालिटी इंडेक्स में कोई इतना फर्क नहीं होता, क्योंकि अगर दिल्ली का साढ़े चार सौ का लेवल है तो सोनीपत का चार सौ आका गया है। और वही देखा जाए तो कल रात से एयर क्वालिटी इंडेक्स काफी बढ़ा है, साढ़े चार सौ से पाँच सौ के बीच में गया है। तो करीब बारह सवा बारह का समय है और उसमें जो धूप की किरणें हैं वो इस चादर को नहीं भेद पा रही है और वही लोगों को करीब सांस लेने में बड़ी समस्या का सामना करना पड़ रहा है। वहीं जिला प्रशासन की मैं बात करूं तो जिला प्रशासन की तरफ से सभी फैक्ट्री जो कि डीजल से चलने वाली जो फैक्ट्रियां हैं, जो मशीनें हैं, उनको बंद कराया गया है, कंस्ट्रक्शन पे रोक लगाई गई है, क्योंकि ग्रैप फोर में ग्रैप फोर के नियमों से इसको बाधित किया गया है। वहीं डी सी सोनीपत ने जो पांचवी कक्षा तक के छात्र थे उनकी जो है छुट्टी भी घोषित कर दी गई है। हालांकि ऑनलाइन क्लासेस अभी चालू रहेंगी, लेकिन आज की ही अठारह नवंबर की ही छुट्टी घोषित की गई थी शिल्पा। लेकिन खराब एयर क्वालिटी इंडेक्स के चलते लोगों को बड़ी समस्या का सामना करना पड़ रहा है, सांस लेने में समस्या हो रही है और जो जिसमें कि जो बीमार है, दमे के मरीज है या फिर हार्ट के पेशेंट है, उनको बहुत ज्यादा समस्या का सामना करना पड़ रहा है शिल्पा।
अच्छा विनीत, देखिए चूंकि राजधानी दिल्ली के अंदर ग्रैप फोर लागू हो गया है, तो अगर हरियाणा से जो भी डीजल ट्रक्स वगैरह जाते होंगे दिल्ली के अंदर, ट्रक ओनर से आपकी बात हुई हो, उनका क्या कहना है, किस तरह से चीजों को मैनेज किया जा रहा है? फल सब्जियां बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो कि दूसरे राज्यों से दिल्ली पहुंचती है।
बिल्कुल, देखिए ग्रैप फोर का नियम दिल्ली के साथ साथ हरियाणा में भी लागू किया गया। एन सी आर के हिस्सों में ग्रैप फोर का जो है असर देखने को मिल रहा है। वही जिला प्रशासन की तरफ से तैयारियां हैं, डीजल के वाहनों को बिल्कुल रोक दिया गया है।
ठीक है,
जिस तरह दिल्ली में लागू किया है कि डीजल के वाहन नहीं चलेंगे, बड़े वाहन तो बिल्कुल भी नहीं चलेंगे। हालांकि इसके साथ साथ डीजल से चलने वाली वो तमाम फैक्ट्रियां जो होती उनको भी बंद करने की कार्रवाई जो है डी सी सोनीपत के द्वारा की गई है। शिल्पा,
तो फूड सप्लाई चेन पर किस तरह का असर पड़ सकता है ऐसे में? चूंकि ग्रैप फोर दिल्ली में भी हो गया, आप बता रहे हैं कि हरियाणा में के अंदर भी वो लागू कर दिया गया है, तो जो बड़े बड़े वाहन जिनके through food chain supply regulate होती है वो अगर रोक दिए गए हैं, डीजल वाहनों पर अगर बैन लगा दिया गया है, वो नहीं ऑपरेट होंगे, तो फिर कैसे इससे मैनेज किया जा रहा है, डील किया जा रहा है?
क्योंकि शिल्पा जो एसेंशियल सर्विसेज है उनको चालू रखा जाएगा। एसेंशियल सर्विस में जो काफी जो एसेंशियल सर्विस में आते हैं वो सब चालू रहेंगे। बाकी जो लोडिंग का सामान है या फिर अन्य कोई डीजल वाहन है उनको केवल बंद किया गया है ग्रैप फोर के अनुसार।
अच्छा ठीक है, यानी कि एसेंशियल सर्विसेज पर किसी तरह का कोई बैन नहीं है, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। शिव, ऐसे में क्या माना जाए, कितना ये प्रभावशाली फिर हो सकता है ग्रैप फोर लागू होना?
क्योंकि ग्रैप फोर लागू किया गया है वो प्रदूषण को कम करने के लिए, एयर क्वालिटी इंडेक्स को कम करने के लिए किया गया है।
ठीक है
हो सकता है कि इसका असर कुछ दिनों में देखने को मिले, क्योंकि अचानक ही कोई भी असर ऐसा खास देखने को नहीं मिलता। हालांकि राज्य सरकार जो है और जो जिला स्तरीय कार्रवाई की जा रही है, हर एक उन, उन चीजों में बैन किया जा रहा है जिससे कि प्रदूषण फैलाया जा सके। हालांकि डी सी सोनीपत की मैं बात करूं तो काफी सख्त रवैये में वो इस समय नजर आ रहे हैं।
ठीक है
और कृषि विभाग की मैं बात करूं, क्योंकि हरियाणा और पंजाब पराली जलाने को लेकर के काफी चर्चा में रहता है। इस बार जो है क्योंकि पराली को लेकर डबल जुर्माना उस पर लगाया गया है, इसलिए जो है उस केस में भी कमी देखने को मिली है। शिल्पा।
ठीक है शिव, ऐसे में ग्रैप फोर को लेकर क्या पॉसिबिलिटी यहाँ नोएडा के अंदर, यू पी के अंदर?
देखिए, तमाम पाबंदियां जिस तरीके से रात से ग्रे फोर लागू किया गया है, ऐसे में बी एस थ्री और बी एस फोर मॉडल के वाहन तो चल ही नहीं सकेंगे। अब ऐसे में उन सभी वाहन स्वामियों को अपने वाहनों को घर में रखना पड़ेगा। अगर बाहर जाएंगे तो ऐसे में बीस हजार रुपये का जुर्माना जो है वो लगेगा, तमाम चालान अलग कटेंगे। वहीं दूसरी तरफ जो आ, तमाम जो फैक्ट्रियां हैं जहां पे डीजल जनरेटर चल रहा है, पहले से ही उन पे रोक लगा दी है, तो कहीं ना कहीं उद्योग पे एक बड़ा असर पड़ेगा। ऐसे में उद्योग को, कई उद्योग हैं जिनको बंद भी कुछ दिनों के लिए करना पड़ेगा, क्योंकि सी एन जी से चलने वाले जो जनरेटर हैं उनको काफी समय से उनकी डिमांड भी चल रही है, उसको लेके वेटिंग भी चल रही है। छः छः महीने की वेटिंग होने की वजह से अगर आप ऐसे में उद्योग को बंद करेंगे तो कहीं ना कहीं रोजगार से लेके तमाम जो है उद्योग है वो उस पर असर पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं पॉल्यूशन बढ़ने से तमाम जो पाबंदियां लगाई गई हैं उस पर डीजल के जो ट्रक है वो जो है अब दिल्ली में एंट्री नहीं कर पाएंगे, ना ही दिल्ली से बाहर जा पाएंगे। तो इसको लेकर नोएडा में भी इसी तरीके की सख्ती देखने को मिल रही है, तमाम जगहों पर ट्रैफिक पुलिस।
अच्छा, सख्ती तो देखने को मिल रही है, लेकिन कदम क्या क्या शिव उठाए जा रहे हैं? क्या हवा की गति खुद ब खुद तेज हो जाने का इंतजार किया जा रहा है या फिर हेलीकॉप्टर के माध्यम से ऊपर से छिड़काव भी करवाया जाएगा ताकि परिस्थितियां कुछ हद तक तो कंट्रोल की जा सके? क्या कहना है वहां प्रशासनिक अधिकारियों का? शिव
जी एक बार फिर से सवाल दोहराएं।
शिव, पानी का छिड़काव करवाने के लिए वहां पर वाहनों का क्या सड़कों पर दिखना आप देख पाए, उनको दिखना शुरू हो गया है? और क्या हेलीकॉप्टर के माध्यम से भी बड़े लेवल पर पानी का छिड़काव करवाया जाएगा ताकि प्रदूषण का स्तर कुछ हद तक तो कम किया जा सके?
देखिए, नोएडा और ग्रेटर नोएडा में प्राधिकरण की जिम्मेदारी है सड़कों पे छिड़काव करवाने की।
हम्म,
अभी तक नोएडा के तमाम जगहों पे छिड़काव करवाने का काम पहले से ही चल रहा है। इसको आज एक और लेटर जारी किया गया है जिसमें कहा गया है कि उन सभी हॉटस्पॉट एरियो पे सबसे ज्यादा पानी का छिड़काव कराया जाए, पेड़ों पे पानी का छिड़काव करवाए जो धूल जमी हुई है पेड़ों पे, क्योंकि ऑक्सीजन जो है वो पेड़ों की उससे नहीं इसलिए नहीं निकल पा रही है क्योंकि धूल उनके ऊपर चिपक गई है। तो ऐसे में तो जो उन, उन सभी पेड़ों को यहाँ पे समय समय पे छिड़काव करवाने का कार्य शुरू किया गया है।
ठीक है,
तमाम ग्रेटर नोएडा के वो रास्ते हैं जहाँ पे धूल उड़ती है, तो सुबह से ही तमाम जगहों पे ज़्यादा से ज़्यादा जो वाटर टैंकर्स है वो देखने को मिल रहे हैं। हालांकि कोई इसका फायदा नहीं है कि जब तक ग्रेप के नियमों का सख्ती से पालन नहीं करवाया जाएगा या पॉल्यूशन को लेकर मंथन नहीं किया जाएगा या हवा हवाई बात।
एग्जैक्टली. यही चिंता की बात है कि क्या ये कदम सिर्फ दिखावे के लिए, सिर्फ कोर्ट की तरफ से जब फटकार लगे तो उनको दस्तावेजों के माध्यम से दिखा दिया जाए कि देखिए हमने तो ये ये कदम उठाए। इसके अलावा शिव ये बताए कि एंटी स्मोक टावर्स के क्या हालात, क्या वो काम कर रहे हैं या निष्क्रिय पड़े हुए हैं, किसी को होश ही नहीं है, सिर्फ नाम चारे के खड़े हुए हैं?
देखिए, कागजों को पूरा करने के लिए जो प्रशासनिक अधिकारी हैं या जिनकी जिम्मेदारी दी गई है कि पॉल्यूशन ना बढ़े, छिड़काव जरूर करवा रहे हैं। कागजों में देखेंगे तो तमाम सड़कें जो हैं वो गीली नजर आएंगी उनकी नज़रों में, आ, लेकिन पॉल्यूशन आखिर फिर भी कम क्यों नहीं हो रहा है?
हम्म
तो ऐसे में आ, जवाब तो वही अधिकारी देंगे कि भाई पॉल्यूशन कम करने के लिए जब छिड़काव हो रहा है, पेड़ों को गीला किया जा रहा है या पेड़ों पर पानी दिया जा रहा है, तो ऐसे में प्रदूषण का जो जो ए क्यू आई है वो चार सौ साढ़े तीन सौ ही क्यों रुका हुआ है।
हम्म ठीक,
तो कहीं ना कहीं एक बड़ी लापरवाही जो है जो अधिकारी हैं और पूरे साल प्रदूषण को लेके वो अधिकारी कहाँ छुपे बैठे रहते हैं।
एग्जैक्टली, यही सबसे बड़ा सवाल खड़ा होता है कि साल भर तो कुछ करते नहीं हैं और जब पानी सर के ऊपर निकल जाता है तब जाकर इनको होश में आता है और उसके बाद फिर सिर्फ दस्तावेजों को भरने के लिए हम क्या क्या कदम उठा रहे हैं ये महज औपचारिकता पूरी करने के लिए दिखा दिया जाता है, उन कागजों को भर दिया जाता है और इसका खामियाजा लोगों को भुगतना पड़ रहा है। लोग जहरीली हवा में सांस लेने के लिए मजबूर हो रहे हैं, उनकी सेहत के साथ साथ उनकी जान के साथ खुलेआम खिलवाड़ हो रहा है। बहुत शुक्रिया आपका शिव त्यागी, बहुत शुक्रिया आपका विनीत कुमार हमारे साथ सोनीपत से जुड़ने के लिए, इन तस्वीरों को हम तक पहुंचाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो फिलहाल तो शहर शहर धुंध का और प्रदूषण का ये जो कहर बरपा हुआ है, कब मिलेगी राहत, नजर बनी रहेगी। फिलहाल मेरे साथ इस खास कार्यक्रम में जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत शुक्रिया। बने रहे Jantantra tv के साथ। नमस्कार।